Hello friends, this is Gautam Pandey coming up with the next round of news simplified. तो आज के video में हम बात करेंगे Caste-Based Census से रिलेटेड इंपॉर्टेंट बातों को और साथ ही साथ समझेंगे why the states are demanding this. तो फर्स्ट ऑफ ऑल जरा देखते हैं आखिर ये Caste-Based Census news में क्यों है। देखिए, recently Nitish Kumar government of Bihar ने स्टेट में Caste-Based Census को स्टार्ट कर दिया है और इसके लिए डेटा कलेक्शन की बात अगर हम करें तो सेवेंथ ऑफ जनवरी से ये डेटा कलेक्शन काम स्टार्ट हो चुका है और इसके विषय में कहा गया है कि मई 2023 तक इस काम को पूरा कर लिया जाएगा। मीन्स जो Caste-Based Census है उसे 2023 मई में कंप्लीट कर लिया जाएगा। अगर अकॉर्डिंग टू बिहार गवर्नमेंट बात करते हैं तो बिहार गवर्नमेंट की तरफ से कहा गया है कि इस पूरे प्रोजेक्ट पर 500 Crore रुपीज़ कॉस्ट आने वाला है। Means Bihar government caste based census पर 500 Crore रुपीज़ खर्च करने वाली है। और इसके विषय में और डिटेल में थोड़ा समझें तो स्टेट गवर्नमेंट ने कहा है कि ये Caste-Based Census 2 फेज में होगा। बेसिकली 2 फेज में क्या होगा, फर्स्ट फेज में कहा गया है कि जनवरी में कोशिश की जाएगी कि स्टेट में जितने भी हाउसेज वगैरह हैं उसे काउंट कर लिया जाए। और सेकेंड फेज में क्या होगा कि वहाँ पर इकोनॉमिकल कंडीशन कैसी है लोगों की, या कास्ट बेस्ड कितने लोग हैं, कौन से कास्ट के कितने हैं या सब कास्ट के कितने हैं, या फिर कौन से रिलीजन के लोग कितने हैं, उन सारी बातों के डेटा को कलेक्ट कर लिया जाए। मीन्स ओवरऑल कोशिश ये की जाएगी कि 2 फेजेज में ये जो Caste-Based Census है उसे कंप्लीट कर लिया जाएगा बिहार गवर्नमेंट के द्वारा। तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट ये हो जाता है समझना कि आखिर ये Caste-Based Census होता क्या है, क्योंकि अभी तक तो हम सिर्फ सेंसस रिलेटेड बातें सुनते आ रहे थे। इसकी हिस्ट्री क्या है, मीन्स इससे पहले भी कभी Caste-Based Census India में हुआ है या नहीं हुआ, इस तरह की बातों को समझना। और साथ ही साथ ये भी समझना कि why the states are demanding this, जो स्टेट्स हैं ये Caste-Based Census की डिमांड क्यों करते रहते हैं, इन सारी बातों को समझना। चलिए शुरू करते हैं, एक एक करके समझते हैं सारी बातों को। सबसे पहले जरा समझते हैं कि Caste-Based Census होता क्या है। देखिए, अगर Caste-Based Census की बात करते हैं तो Caste-Based Census जैसे ही हमारे दिमाग में आता है तो सेंसस वर्ड आता है तो हम क्या सोचते हैं, सेंसस ऑल we know कि सेंट्रल गवर्नमेंट क्या करती है, एवरी 10 ईयर में नेशन में सेंसस कराती है और जितने भी नेशन का पॉपुलेशन है उसे काउंट करती है। बेसिकली इसमें डिटेल में जरा समझे तो क्या होता है कि नेशन में कितने मेल हैं, कितने फीमेल हैं, या फिर कितने चाइल्ड वगैरह हैं, उस तरह के डेटा को कलेक्ट किया जाता है। मीन्स उसके अलावा लिटरेसी रेट कितनी है, मीन्स कितने परसेंट फीमेल लिटरेट हैं, कितने परसेंट मेल लिटरेट हैं, इस तरह के डेटा को कलेक्ट किया जाता है। कौन से रिलीजन के लोग कितने हैं, उस तरह की बातों को कलेक्ट किया जाता है। सिमिलरली क्या होता है, ये जो Caste-Based Census होता है इसमें कुछ ज़्यादा डिफरेंट नहीं होता है। बेसिकली अगर बात करें तो कॉमनली इसे सोशियो इकोनॉमिक caste census के नाम से जाना जाता है। इसमें क्या होता है कि इसमें उन सारी डेटा के साथ साथ जो ऑलरेडी हमने डिस्कस किया कि लाइक नंबर ऑफ मेल कितने हैं या नंबर ऑफ फीमेल कितनी है, लिटरेसी रेट कितना है या परसेंटेज कितना है, इस तरह के डेटा को कलेक्ट किया ही जाता है। उसके साथ साथ लोगों के जो इकोनॉमिक स्टेटस है उसे भी कलेक्ट किया जाता है। इकोनॉमिक स्टेटस में जस्ट लाइक आप ऐसे समझिए कि आपकी फैमिली में मेंबर कितने हैं, या फिर उनकी ओवरऑल इनकम कितनी है, इस तरह के डेटा को कलेक्ट किया जाता है। मीन्स आपके घर में पक्के के मकान है या नहीं है, आपका घर जो है वो पक्का के मकान है या नहीं, आपके पास टू व्हीलर कितने हैं या फोर व्हीलर कितने हैं, इस तरह के डेटा को कलेक्ट किया जाता है ताकि आपकी जो इकोनॉमिकल स्टेटस है उसे देखा जा सके। इसके साथ साथ क्या होता है कि आप किस कास्ट से बिलोंग करते हैं, किस सब कास्ट से बिलोंग करते हैं या फिर आप फिर किस रिलीजन से बिलोंग करते हैं, उस तरह के डेटा को भी कलेक्ट किया जाता है। इसी को ओवरऑल हम क्या कहते हैं, Caste-Based Census के नाम से जानते हैं। कॉमनली कहा जाता है caste based census, but overall अगर हम बात करें तो इसे सोशियो इकोनॉमिक caste census के नाम से जाना जाता है, ये बात समझ लीजिए। तो आगे बढ़ते हैं। अब बात आती है कि क्या बिहार में ये जो सोशियो इकोनॉमिक caste census हो रहा है वो नेशन में फर्स्ट टाइम हो रहा है या इससे पहले भी कभी इस तरह का सेंसस हुआ है नहीं हुआ है। तो जरा इसकी हिस्ट्री को समझते हैं कि ये जो सोशियो इकोनॉमिक caste census है इसकी हिस्ट्री क्या है, उसको एक एक करके समझते हैं। देखिए सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है कि फर्स्ट टाइम हमारे नेशन में जो सेंसस हुआ था, नेशन बोलिए आप, उस टाइम तो नेशन नहीं था, जो ब्रिटिश इंडिया था उस टाइम में जब 1871 1872 में सेंसस किया गया था ब्रिटिशर्स के द्वारा इंडिया में, तो उसमें ये जो कास्ट से रिलेटेड क्वेश्चन थे उसे शामिल किया गया था। मीन्स आप किस कास्ट से बिलोंग करते हैं, किस सब कास्ट से बिलोंग करते हैं, उसे शामिल किया गया था। बेसिकली उनका एम अलग था, उनका एजेंडा अलग था। उस टाइम वो चाहते होंगे कि भाई नेशन में, उस टाइम के नेशन में जो ब्रिटिश इंडिया था उसमें कितने लोग किस कास्ट से बिलोंग करते हैं, उनका अलग एजेंडा होगा, हम वहाँ नहीं जाते हैं। बट अगर हम बात करते हैं उसके बाद की हिस्ट्री की, तो 1931 तक सिचुएशन क्या थी कि नेशन में ये जो Caste-Based Census है वो किया जाता था, ये पॉइंट याद रखेंगे हम, और उसके रिलेटेड डेटा भी पब्लिश की जाती थी, जो डेटाज होते थे उसे पब्लिश किया जाता था। मीन्स 1931 तक कितने नेशन में कौन कौन से कास्ट हैं, उनके कितने नंबर हैं, उससे रिलेटेड डेटा को कलेक्ट करके उसे पब्लिश कर दिया जाता था। आफ्टर that क्या हुआ कि 1941 में जब सेंसस हुआ तो इसमें तो जो Caste-Based Census था वो किया गया, मीन्स जो कास्ट रिलेटेड डेटा थे उसे कलेक्ट किया गया बट पब्लिश नहीं किया गया। यहाँ पर ये पॉइंट हम याद रखेंगे कि 1941 में इसे पब्लिश नहीं किया गया, मीन्स जो 1931 में डेटा पब्लिश किया गया था उससे रिलेटेड डेटा अभी भी है, बट 1941 में इसे पब्लिश ही नहीं किया गया। तो ये तो बात होगी बिफोर इंडिपेंडेंस। आफ्टर इंडिपेंडेंस की अगर हम बात करते हैं तो 1951 से लेकर 2011 तक, 2021 में भी सेंसस हो चुका है बट उससे रिलेटेड डेटा सारी तरह क्लियर नहीं है, तो हम 2011 तक रहते हैं अभी। तो 1951 से लेकर 2011 तक जितने भी सेंसस किए गए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से, इसमें Caste-Based Census को पर्टिकुलरली नहीं किया गया। किया क्या गया कि इसमें सिर्फ टू कास्ट को शामिल किया गया। एक तो शेड्यूल कास्ट के लोग हैं उन्हें शामिल किया गया और दूसरे शेड्यूल ट्राइब्स के लोग जो हैं, जो एस टीज हैं, उन्हें शामिल किया गया। मीन्स इससे रिलेटेड डेटा शामिल किया गया, बट अदर कास्ट से रिलेटेड अगर हम बात करते हैं तो उससे रिलेटेड डेटा को ना कलेक्ट किया गया ना पब्लिश किया गया। मीन्स नेशन के पास करंट सिनेरियो में क्या है, ये कास्ट बेस्ड डेटा नहीं है। मीन्स एस सी एस टी के अलावा नेशन के जो अदर बैकवर्ड क्लास हैं, ओ बी सी हैं या बहुत सारे कास्ट हैं इंडिया में, उससे रिलेटेड डेटा एक्चुअल में नहीं है, ये पॉइंट हम याद रखेंगे। बट 2011 में क्या हुआ कि जब यूपीए की गवर्नमेंट बनी, जो कांग्रेस लेड यूपीए गवर्नमेंट थी, आप समझ सकते हैं। तो उस टाइम में क्या हुआ कि after independence first time socio economic caste census को कंडक्ट कराया गया और उसके डेटा को पब्लिश नहीं किया गया। ये पॉइंट हम याद रखेंगे कि सेंसस तो कराया गया बट जो डेटा था उसे पब्लिश नहीं किया गया गवर्नमेंट की तरफ से। गवर्नमेंट का कहना था कि ये जो डेटा कलेक्ट किए गए हैं उसमें बहुत सारी गलतियां हैं, मीन्स बहुत सारे प्रॉब्लम्स हैं, बार बार क्या हुआ गलतियां हुई हैं, इसके कारण वो सही डेटा कलेक्ट नहीं हुआ है, इसलिए गवर्नमेंट इसे पब्लिक डोमेन में नहीं रख रही है। बट जितने भी अपोजिशन की पार्टी थी उस समय की या जितने भी स्टेट्स वगैरह थे उन्होंने डिमांड की कि ये जो socio economic and caste census 2011 हुआ है उसके डेटा को पब्लिक डोमेन में रखा जाए, बट सेंट्रल गवर्नमेंट ने पूरी तरह से डिनाई कर दिया और उससे रिलेटेड जो डेटा था उसे पब्लिश नहीं किया। मीन्स बिहार ऐसा पहला स्टेट नहीं है जहां पर इस तरह का सेंसस किया जा रहा है। इससे पहले भी अगर हम बात कर रहे हैं तो 2011 में सेंट्रल गवर्नमेंट भी Caste-Based Census को कंडक्ट करा चुकी है। इसके अलावा बहुत सारे स्टेट्स उन्होंने भी किया है, थोड़ा उसको आगे समझेंगे हम। अब बात आती है जरा ये समझना कि कोई स्टेट जो है वो सेंसस कर सकता है क्या। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट तो यही है, क्योंकि सेंसस करने का काम तो सेंट्रल गवर्नमेंट का होता है, तो कोई स्टेट सेंसस कर सकता है। जैसा ऑलरेडी हम डिस्कस कर रहे हैं कि बिहार गवर्नमेंट ने सेवन्थ ऑफ जनवरी से Caste-Based Census का डेटा कलेक्ट करना स्टार्ट कर दिया है, तो ये कैसे हो सकता है इसको जरा समझते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट बात इस समझना है। देखिए, अगर हम अकॉर्डिंग टू कॉन्स्टिट्यूशन बात करें तो जो कॉन्स्टिट्यूशन के सेवन शेड्यूल में हम पढ़ते हैं, ऑलरेडी हमने पॉलिटी में पढ़ा है कि यूनियन लिस्ट के अलावा जो स्टेट लिस्ट है और कंकरेंट लिस्ट है, थ्री लिस्ट है जो होते हैं सेवन शेड्यूल में। तो यहाँ पे ये जो यूनियन लिस्ट है इसमें क्लियर किया गया है कि ये जो सेंसस है ये काम सिर्फ और सिर्फ सेंट्रल गवर्नमेंट कर सकती है। मीन सेंसस का राइट किसके पास है, सेंट्रल गवर्नमेंट के पास है। तो ऐसे में बात आती है कि बिहार गवर्नमेंट ये जो सोशियो हम बात कर रहे हैं Caste-Based Census की, वो कैसे कर सकते हैं, इसे भी जरा समझ लेना जरूरी है कि ये क्या है एक्चुअल में। देखिए, अगर हम बात करते हैं चाहे बिहार हो या कोई भी स्टेट हो, ये सेंसस नहीं कर सकते हैं। तो फिर ये क्या कर रहे हैं इसको जरा समझिए। हुआ क्या है कि बिहार में जो सेंसस हो रहा है, कंडक्ट किया जा रहा है, उसका नाम अगर हम बात करें तो उसका नाम है कास्ट बेस्ड सर्वे। ये पॉइंट हम याद रखेंगे, कास्ट बेस्ड सर्वे है ना कि caste based census है। मीन सेंसस वर्ड यूज नहीं कर सकते हैं कोई भी स्टेट। ऐसा नहीं कि बिहार गवर्नमेंट पहले, उससे पहले कर्नाटका गवर्नमेंट भी कर चुकी है, बहुत सारे स्टेट ऐसा सर्वे कर चुकी हैं कास्ट बेस्ड सर्वे, बट ये Caste-Based Census नहीं है, ये पॉइंट हम याद रखेंगे। मीन्स सेंसस करने का राइट सिर्फ और सिर्फ किसके पास है, सेंट्रल गवर्नमेंट के पास है, और कोई भी स्टेट गवर्नमेंट सेंसस नहीं कर सकती है, सेंसस वर्ड यूज नहीं कर सकती है। इसलिए बिहार गवर्नमेंट भी जो सेंसस कर रही है, जो डेटा कलेक्ट कर रही है, उसका नाम कास्ट बेस्ड सर्वे है, ना कि Caste-Based Census. तो ये क्लियर हो गया, यहाँ पर कोई भी स्टेट नहीं कर सकती है। अब जरा समझते हैं कि why the states are demanding this. ये जो स्टेट्स हैं ये Caste-Based Census की डिमांड क्यों करते रहते हैं, इसको जरा समझते हैं। देखिए, सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है कि जितने भी स्टेट्स हैं उनकी डिमांड है कि ये वेलफेयर पॉलिसी के इम्प्लीमेंटेशन के लिए Caste-Based Census की ज़रूरत है। कि करंट सिनेरियो में क्या होता है, अभी तक हमारे पास सिर्फ एससी कम्युनिटी से रिलेटेड हो या एसटी कम्युनिटी से रिलेटेड हो, इससे रिलेटेड डेटा तो होते हैं, बट जो अदर कास्ट वगैरह होते हैं, जस्ट लाइक ओबीसी हो गया या फिर और भी बहुत सारे कास्ट हैं, उससे रिलेटेड डेटा नहीं है नेशन के पास। तो ऐसे में स्टेट का कहना है कि सारे स्टेट में, ऐसा नहीं कि सिर्फ बिहार हो या कर्नाटक, राजस्थान, एमपी, किसी भी स्टेट में आप जाइए यहाँ पर, तो इस तरह के डेटा की डिमांड की जाती है।
अगर करंट सिनेरियो को अगर हम बात करते हैं तो करंट सिनेरियो में ट्रेंड क्या है कि आप देखिए किसी भी स्टेट में चले जाइए, वहाँ पर सारे स्टेट्स के लोग में अभी होड़ से जम गई है। मीन्स सभी स्टेट के लोग क्या चाहते हैं कि उन्हें बैकवर्ड क्लास में शामिल कर दिया जाए। करंट सिनेरियो में एक बहुत बड़ा एक पॉलिटिकल इशू है ये। बहुत सारे स्टेट में आपने सुना होगा, हरियाणा हो गया, राजस्थान हो गया, यहाँ पर आपने देखा होगा कि बैकवर्ड क्लास में शामिल होने के लिए बहुत सारे ड्रामेबाजी होती है, बहुत सारे प्रोटेस्ट होता है। तो बट हम किस, मैं किसी कास्ट का नाम नहीं ले रहा हूँ, बट करंट सिनेरियो में क्या है कि ओबीसी में मीन्स अदर बैकवर्ड क्लास हैं उसमें शामिल होने की होड़ मच गई है। ऐसे में क्या है कि अभी तक क्या है 1931 का डेटा है, 1931 के डेटा के अकॉर्डिंग एजम्पशन किया जाता है कि नेशन में 50% ओबीसी हैं। मीन्स एक्चुअल डेटा तो नहीं है बट ऐसा अनुमान लगाया जाता है। तो ये जो कास्ट बेस्ड डेटा है ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है पॉलिटिकल गेम्स में, खास करके जो पॉलिटिकल पार्टीज होती हैं उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। इसलिए जो जितने भी स्टेट गवर्नमेंट हैं वो पॉलिसी इम्प्लीमेंटेशन के नाम पर ये एक्चुअली क्या है, अगर हम तो अपने पॉलिटिकल प्रॉफिट्स के लिए इस तरह की सेंसस की डिमांड करती हैं, बट वो डिबेटफुल मुद्दा उसमें हम नहीं जाते हैं। बट जो स्टेट गवर्नमेंट है वो जो पॉजिटिव एस्पेक्ट बताती हैं उसको भी जरा समझ लेते हैं। देखिए सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है कि स्टेट गवर्नमेंट की तरफ से डिमांड रखी जाती है कि जो Caste-Based Census हैं उससे क्या होगा कि जो socio economic caste based census की हम बात कर रहे हैं उससे रिजर्वेशन को रेशनलाइज किया जा सकता है। कैसे किया जा सकता है जरा इसको समझ लेते हैं। देखिए स्टेट्स उनका कहना है, जस्ट फॉर एग्जांपल ऐसा बिहार से ही समझते हैं अगर, तो उनका कहना है कि बहुत पहले ऐसा हो सकता है कि कोई कास्ट ऐसी हो जिन्हें रिजर्वेशन की ज़रूरत थी, बट करंट सिनेरियो में क्या है कि उन्हें रिजर्वेशन की ज़रूरत नहीं है। मीन्स अब वो क्या हो चुके हैं, डेवलप हो चुके हैं, क्योंकि रिजर्वेशन तो पर्टिकुलर क्राइटेरिया पर रखा गया था, जो ऑलरेडी लोग बैकवर्ड थे उनके लिए लाया गया था। और ये भी हो सकता है कि वो कुछ कास्ट ऐसे हों जिन्हें प्रीवियस टाइम में तो भाई रिजर्वेशन की ज़रूरत नहीं थी, बट जो करंट सिनेरियो है उसमें उन्हें रिजर्वेशन की ज़रूरत है। तो ऐसे में ये जो Caste-Based Census हैं वो रिजर्वेशन को रेशनलाइज कर सकते हैं। और जिस हम बात करते हैं कास्ट बेस्ड रिजर्वेशन नेशन में ऑलरेडी चल रहा है, क्या हो रहा है टाइम टू टाइम हम देखते हैं एवरी टेन ईयर में से आगे बढ़ा दिया जाता है। कोई भी गवर्नमेंट इसे चेंज नहीं करती, हाथ नहीं लगाती है उन्हें पॉलिटिकल अपना प्रॉफिट के लिए, वो एक डिबेटफुल मुद्दा है। बट होता क्या है कि जब तक ये Caste-Based Census नहीं होगा, इस तरह से रेशनलाइज नहीं किया जाएगा रिजर्वेशन को, तब तक हमारे नेशन में जो रिजर्वेशन है, खास करके जो कास्ट बेस्ड रिजर्वेशन है, वो खत्म नहीं हो पाएगा। तो इस तरह की डिमांड रखती हैं स्टेट गवर्नमेंट। मीन्स ओवरऑल तरीके से क्या समझिए कि वो पॉजिटिव एस्पेक्ट तो दिखाती हैं, बट जो इसके नेगेटिव एस्पेक्ट हैं, जिस बात पे इसकी क्रिटिसाइज किया जाता है कि बेसिकली होता क्या है कि नेशन में जितने भी पार्टी हैं, जो हमारा पॉलिटिकल सिस्टम है पूरी तरह से बेस्ड है कास्ट सिस्टम पे, नेशनल लेवल पे हो, स्टेट लेवल पे हो, सभी जगह आप क्या देखिए कास्ट से ही पूरा का पूरा सबको डिसाइड हो जाता है कि कौन सी पार्टी की सरकार बनेगी। एग्जाम्पल फॉर बिहार की ही देखते हैं तो आप बिहार में क्या देखिए पूरा का पूरा सिनेरियो क्या है, कास्ट पे बेस्ड है पॉलिटिक्स। मतलब डेवलपमेंट के नाम को छोड़ के क्या होगा, कास्ट पे चुनाव लड़े जाते हैं। तो ऐसे सिनेरियो में जब ये Caste-Based Census आ जाता है, हो जाता है, वो डेटा को शेयर कर दिया जाता है, तो इस पॉलिटिकल पार्टीज को फायदा मिल सकता है, उन्हें प्रॉफिट मिल सकता है। तो ओवरऑल सिनेरियो यही है कि क्रिटिसिज्म इसी बेसिस पे किया जाता है कि जितने पॉलिटिकल पार्टीज हैं अपने, खास करके स्टेट गवर्नमेंट की जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं, अपने पॉलिटिकल प्रॉफिट के लिए इस तरह की डिमांड रखती हैं। अदर हैंड क्या होता है कि जो लोग एक्सपर्ट्स हैं उनका मानना है कि अगर इस तरह की Caste-Based Census को किया जाता है तो नेशन में जो रिजर्वेशन वाला कॉन्सेप्ट है उसे फिर से रेशनलाइज किया जा सकता है।
तो होप आपको ये तो समझ में आ गया होगा कि caste-based census होता क्या है और स्टेट इसकी डिमांड क्यों कर रहे हैं। तो होप आपको ये video समझ में आया होगा। Thanks for watching.